गुड मानिक श्टुडेंट मैं गुड दूसार आप सभी के स्वी टिम शाकत करता हूँ बचों आज देखे हमारे पास जो कुश्चन है यहाँ पर क्या लिखा है प्रूब एट प्रूब एट और यह आपके पास डिटर्मिनेंट है इसको आपको इक्वल के जीरो दिखाना है ठीक है तो यहाँ पर देखे यह आपका कुश्चन नमबर टू है ठीक है कुश्चन नमबर वन मैंने बता दिया है आपको अब यहाँ पर देखे कुश्चन नमबर टू में हम सलूशन कैसे करेंगे बहुत आसान सा question है यहाँ पर देखिए solution मैं यहाँ पर कर रहा हूँ देखिए ध्यान दीजेगा देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है A प्लस B, B प्लस C, C प्लस A और यहाँ लिखा है C, A, B और 1, 1, 1 ठीक है? इसको लगाने का कई रूल है हम इसको कई प्रकार से लगा सकते हैं लेकिन बेटा, सबसे बड़ी बात यह होता है यहाँ पर कि जैसे आप इसको zero दिखाना चाहते हो तो zero कैसे दिखाओगे? या तो इसमें क्या हो जाए? zero दिखाने का एक सबसे अच्छा तरीका है या तो दो रो या दो कालम अगर एक्वल हो जाएं तो determinant क्या हो जाता है? zero हो जाता है तो चलिए चेक करते हैं क्या ऐसा करने में हम कामियाब होंगे? ठीक है? तो यहाँ पर देखते हैं क्या है? देखिए यहाँ पर one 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 लिखा है लेकिन एक बात यहाँ पर दिख रहा है कि अगर यहाँ पर मैं चाहूं यहाँ यह आरवन वाली लैन है इसमें चाहें A प्लस B प्लस C यहाँ पर देखिए इनको आरवन के साथ R2 हैट करेंगे तो क्या हैगा? A प्लस B प्लस C इसमें भी क्या हैगा A plus B plus C तो R1 से A plus B plus C क्या कर लेंगे कामन कर लेंगे तो 1-1 ये भी हो जाएगा और 1-1 नीचे है ही है तो अगर 2 इसमें देखिए रोक एक्वल हो जाएगे तो ये क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा तो सबसे अच्छा तरीका क्या है आसन में आगे नहीं आगे चलिए उकरते हैट करते है A plus B plus C तो और जाएगा A plus B plus C ठीक है इसको भी एट कर दीजे इसके साथ तो ये भी हो जाएगा A plus B plus C हो जाएगा ठीक है इसके साथ इसको आट कर दीजे देखते क्या A plus B plus C ये भी हो गया ठीक, बाकी जैसा लिखा है, वो ऐसे लिख दिया बाकी को, बाकी में कोई changing नहीं किया, 111, बोलो clear होगे नहीं हो गया, अब देखिए, यहां भी A plus B plus C है, A plus B plus C, यहां भी है, यहां भी है, तुम चाहें तो common ले सकता हूँ, A plus B plus C, ले सकता हूँ नहीं, common का मतलब A plus B plus C से स 111, ठीक हैं? अब इसमें देखिए, यहां पर क्या है, R1 जो है, वो equal है किसके? R3 के, हैगे ने, equal, तो यहां पर देखिए हम क्या कर सकते हैं, यह लिखेंगे क्या, देखिए, यहां पर हम लिखेंगे A plus B plus C, और इसकी तो value 0 हो जाएगी, क्यों? क्योंकि R1 और R3 equal हो गए, तो मैंने आपको अभी बताया कि किसी भी डिटर्मिनेंट में अगर चाहे दो रो चाहे दो कालम आप समेकोल हो जाएंगे तो उसकी वैलू जीरो हो जाएगी तो देखिए यह आपका जीरो हो गे इतना और यहां इंटू में ए प्लस भी प्लस ही है तो जब इसके साथ इसका म में रखा करो कि कभी आपको जीरो लाना हो तो यही पहले चेक कल्या करो कि क्या किसी कंडिशन से हम यह बना सकते हैं कि इसके दो रो और दो कालम एकोल हो सकते ही नहीं हो सकते हैं ठीक है चाहे दो रो आपस में एकोल हो जाएं और चाहे दो कालम आपस में एकोल हो जाएं त झाल झाल